दोस्तों, मैं सी ANOOP BHATIA स्वागत करता हूं आपका आज की इस वीडियो में, जिसका टाइटल है how to fill ITR 2 for the assessment year 2021। तो आज की इस टॉपिक में मैंने क्या-क्या विषयों पर कवरेज किया है वो आपके सामने। Coverage is in form of who can file ITR 2, ITR 2 कौन व्यक्ति भर सकता है, who can't file ITR 2, ITR 2 कौन व्यक्ति नहीं भर सकते, what is the last date of filing ITR 2, whether e-filing of ITR 2 is mandatory or not, and then in the later portion we will have discussion on ITR 2 and its precautions. तो निश्चित रूप से दोस्तों आज की वीडियो थोड़ी लंबी है क्योंकि ये जो ITR 2 है ये 26 पेज का फॉर्म है, तो इसमें बहुत सारी डिटेल हैं जो असेसीज एट लार्ज से मांगी गई हैं। हालांकि हमें केवल वही इंफॉर्मेशन फिलअप करनी है जो हमसे संबंधित हैं, परंतु मैं ज़्यादातर जो इन्फॉर्मेशन कहीं ना कहीं किसी रूप में रिलेवेंट है उनको आपके सामने इस डिस्कशन के थ्रू लाने की कोशिश करूंगा। देखिए सर, हमारा क्वेश्चन है who can file ITR 2, ITR 2 कौन व्यक्ति भर सकते हैं, एन इंडिविजुअल और Hindu undivided family. So as compare to ITR 1 जो केवल एक इंडिविजुअल भर सकता है, ITR 2 इंडिविजुअल द्वारा भी भरा जा सकता है और हिंदू अनडिवाइडेड फर्म द्वारा भी भरा जा सकता है। लेकिन एक पार्टनरशिप फर्म, एक एलएलपी, एक कंपनी, एक ट्रस्ट, उन तरीके के असेसीज के लिए ITR 2 उपयुक्त फॉर्म नहीं है, वे इस पर्टिकुलर फॉर्म का यूज नहीं कर सकते। आगे देखिए दोस्तों, who can file ITR 2 continues, an assessee who has assets including financial interest in an entity located outside India, an assessee who has signing authority in an account located outside India, यानी ऐसा कोई व्यक्ति जिसके पास इंडिया से बाहर एसेट लोकेटेड है, चाहे वो मुझे गिफ्ट में ही क्यों ना मिली हो, तो मेरे लिए ITR 1 नहीं लगेगा, ITR 2। ये बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत सरकार मुझसे मांगती है इंफॉर्मेशन कि मेरे पास में ऐसी कौन सी एसेट्स हैं जो लोकेटेड आउटसाइड इंडिया हैं, उनकी डिटेल्स, चाहे वो शेयर फॉर्मेट में हो या किसी रियल एस्टेट फॉर्मेट में हो। An assessee who has signing authority in an account located outside India, उसको भी सर ITR 1 नहीं ITR 2 भरनी है। Assessee who has income from any source outside India, ऐसे असेसी को भी दोस्तों ITR 2 fill up करनी पड़ेगी। Those who held unlisted equity share in a company, अब मान लीजिए आपने कोई शेयर खरीदा था तब वो लिस्टेड था और बाद में वो अनलिस्टेड हो गया, तो ऐसी परिस्थिति में भी आपको ITR 2 भरनी है क्योंकि आपको ITR 2 में भी आप देखेंगे कि अनलिस्टेड इक्विटी शेयर्स की जानकारी देनी पड़ेगी। वो डिटेल्स भी मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूंगा। और देखिए, the person who is a director in a company, बहुत सारे लोग सर किसी न किसी प्रकार से किसी पर्टिकुलर कंपनी में डायरेक्टर बन जाते हैं, तो ऐसे किसी व्यक्ति को जो किसी कंपनी में डायरेक्टर है उसको भी सर ITR 1 नहीं भर सकता ऐसा।
भी है WHO can file ITR 2 continues. Who is claiming relief under section 90, 90 and 91 of the Income Tax Act 1961, यानी ऐसा कोई असेसी जो दोस्तों डबल टैक्सेशन रिलीफ क्लेम करता है, यानी जिसने विदेश में भी आय कमाई और इंडिया में भी उसकी वो आय टैक्सेबल हो रही है, तो ऐसे व्यक्ति को इनकम टैक्स एक्ट की धारा 90, 90 91 में डबल टैक्सेशन रिलीफ मिलने का प्रावधान है। ऐसा व्यक्ति भी अपनी रिटर्न ITR-2 में फाइल करेगा। ऐसा प्रत्येक व्यक्ति जिसकी एग्रीकल्चर इनकम पाँच हजार रुपए से ज्यादा की है, जो इंडिविजुअल और एचयूएफ है, for the relevant financial year, उसको भी सर ITR 1 नहीं ITR 2 भरना है। Assessee who has income from lottery, crossword puzzle, gambling etcetera, ऐसे व्यक्ति को भी सर ITR 2 ही उपयुक्त फॉर्म होगा। An assessee who has earned income by way of dividend above rupees 10 lakh for the financial year 1920, ऐसा क्यों साहब? क्योंकि 10 लाख से ऊपर की डिविडेंड इनकम एग्जम्प्ट नहीं रहती, वो 10% की रेट पर टैक्सेबल हो जाती है, इसलिए सर वहां पर आपको ITR 2 के थ्रू रिटर्न फॉर्म भरना है। ऐसे असेसी सर जिनकी टोटल इनकम 50 लाख से ऊपर है, क्योंकि वे भी ITR 1 नहीं भर सकते और उन्हें अपनी एसेट लायबिलिटी की विशेष डिटेल देनी है, जो ITR 2 में एक शेड्यूल है सर उसी के संदर्भ में, तो ऐसे व्यक्तियों को भी सर ITR 2 fill up करनी है। और ऐसा असेसी सर जिसके पास में कैपिटल गेन हेड्स में इनकम हो, उसके लिए भी ITR 2 ही उपयुक्त फॉर्म होगा, क्योंकि ITR 1 में असेसी केवल सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी और अदर सोर्स की इनकम ही बता सकता है। देखिए sir, who can't file ITR 2, ITR 2 कौन नहीं भर सकता? A person who is neither individual nor HUF, यानी इंडिविजुअल और HUF के अलावा बाकी के असेसीज ITR 2 भरने के योग्य नहीं है। Individual who is eligible to file ITR, निश्चित रूप से ऐसा व्यक्ति जो ITR 1 भरेगा वो सर सहज फॉर्म है सर जिसको हम बोलते हैं, तो सहज फॉर्म जब आप भर सकते हैं तो आप कठिन फॉर्म क्यों भरेंगे? ITR 2 appears to be a कठिन फॉर्म। पर मैं आपको एक बात बड़े सरल रूप में बोलता हूं sir, if you are going to file your return through your chartered accountant or TAX CONSULTANT, then in that scenario it is not your headache, then it is the liability of that professional to see that your ITR is filed in the right form and all the appropriate information required in the return are duly informed there. और देखिए sir, a person who has income under the head PGBP, ऐसा व्यक्ति सर जिसके पास profits and gain of business profession हो, यानी ऐसे असेसी जो व्यवसाय करते हो, से फॉर एग्जांपल एक इंडिविजुअल अपना व्यापार करता है, तो उसके लिए सही फॉर्म ITR 3 या ITR 4 होगा। ऐसा व्यक्ति जिसके पास बिजनेस प्रोफेशन की इनकम है वो ITR 2 फिलअप नहीं कर सकता। अब यहां पर प्रश्न है sir, what is the last date of FILING ITR 2? तो अभी तक की जो सरकार की घोषणा है असेसमेंट ईयर 2020-21, उसके लिए जो due date थी नॉर्मली 31 जुलाई 2020, उसको भारत सरकार ने 30 नवंबर 2020, 30 नवंबर 2020 तक एक्सटेंड कर दिया है। यानी आप अपनी ITR 30 नवंबर 2020 तक भी फाइल कर सकते हैं बिना किसी प्रकार की लेट फाइलिंग फीस दिए।
However the last date shall be thirty first of March 2021। यहाँ लिखने का तात्पर्य क्या है सर कि यदि आपने 30 नवंबर 2020 तक अपनी रिटर्न नहीं भरी तो आप लेट फीस सहित जो सेक्शन 234 एफ ऑफ इनकम टैक्स में लगती है 1000, 5000, 10000 एज द केस में भी, उसके साथ में सर आप 31 मार्च 2021 तक भी अपनी रिटर्न भर सकते हैं। यहाँ एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों हमारे सामने, whether e filing of ITR 2 is mandatory, क्या ITR 2 की ई फाइलिंग की जानी चाहिए? तो इसका उत्तर बाय डिफॉल्ट हाँ है। मैं इसको पढ़ता हूं, it is mandatory to file income tax returns online for all the registered tax payer except for those who are above 80 years of age and do not have any income from business or profession. तो केवल ऐसे व्यक्तियों को छोड़ दीजिए जो 80 वर्ष या उससे अधिक उम्र के हैं और जिनके पास बिजनेस प्रोफेशन की भी इनकम नहीं है, उन व्यक्ति को छोड़ करके बाकी सारे असेसीज को जो कि इंडिविजुअल या एचयूएफ हैं उन्हें आईटीआर ई फाइलिंग फॉर्मेट में यानी ऑनलाइन यूटिलिटी पर ही फाइल करनी पड़ेगी। और ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है सर, यहाँ पर आपके चार्टर्ड अकाउंटेंट या TAX CONSULTANT आपकी हेल्प करने के लिए निश्चित रूप से खड़े हैं। अब दोस्तों मैं लिए चलता हूं आपको डिस्कशन ऑन ITR 2 पर। ये एक लंबा डिस्कशन है, लेकिन इसमें आप अपने से रिलेवेंट पॉइंट पर ध्यान से सुनिएगा कि हाँ मुझे ये पॉइंट रिलेवेंट है और इस पॉइंट पर मुझे क्या घोषणा करनी है या क्या चीज़ फिलअप करनी है, मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कशन करने जा रहा हूं। तो पहली बात, ITR 2 इस फॉर्म का कोई नाम नहीं है, किसके लिए एप्लीकेबल है? Individual HUF not having income from business profession, assessment year 2021। General information में आपको अपना पहला नाम, middle name, last name, PAN number, साथ साथ आपका एड्रेस, एड्रेस प्रॉपर फिलअप करिए सर। कई लोग एड्रेस प्रॉपर नहीं फिलअप करते, उसकी वजह से इनकम टैक्स के कम्युनिकेशंस आपको नहीं रीच कर पाते। आपका स्टेटस क्या है, इंडिविजुअल या एचयूएफ, वो आप बताएं सरकार को। आपका 12 डिजिट आधार नंबर भी यहाँ पर मेंशन करें। आपका पिन कोड सही फिलअप करें सर। अगर आपका कोई मोबाइल नंबर है या एसटीडी के साथ में कोई लैंडलाइन नंबर है तो वो इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर गवर्नमेंट को फिलअप करके दें। आप दो ईमेल आईडी दे सकते हैं सर, जैसे ईमेल आईडी सेल्फ और ईमेल एड्रेस 2, ठीक है, यानी आपका स्वयं का मेल आईडी और ईमेल एड्रेस 2 में आप अपने चार्टर अकाउंटेंट का यानी TAX CONSULTANT का मेल आईडी भी दे सकते हैं, या अपने ही किसी रिलेटिव का भी मेल आईडी यहाँ पर फिलअप किया जा सकता है। यहाँ देखिए सर, सेकंड पोर्शन जो और भी इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर आपसे रिटर्न के संबंध में ये पूछा गया कि आप कौन से सेक्शन में रिटर्न भर रहे हैं। अगर due date से पहले भर रहे हैं तो 139(1), बिलेटेड भर रहे हैं तो 139(4, यदि आपने पहली रिटर्न एक ऑलरेडी भर दी और अब आप सेकेंड या थर्ड रिटर्न भर रहे हैं जिसको हम रिवाइज रिटर्न बोलते हैं टेक्निकली, तो आप रिवाइज रिटर्न ओके करेंगे। अगली बात, अगर आप बियॉन्ड टाइम लिमिट रिटर्न भरेंगे तो आपको सेक्शन 119(2 में एक कंडोनेशन ऑफ डिले की रिक्वेस्ट अप्रूव करानी पड़ती है, फिर आप 119 सेक्शन भी टिक कर सकते हैं, पर बाय डिफॉल्ट ये दो कॉलम ही हमारे ज़्यादा काम के हैं। अगर आप किसी नोटिस के रिस्पॉन्स में रिटर्न भरते हैं, जैसे डिफेक्टिव रिटर्न या रिटर्न नहीं फाइल करी 142(1, इनकम एस्केप्ड असेसमेंट, सर्च असेसमेंट, तो आपको ये कॉलम टिक करने हैं। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि गवर्नमेंट हमसे कुछ बातें पूछ रही है। Again this is in reference to seventh proviso which is inserted by the finance number 2 act 2019। क्या बोला सर इसके अंदर कि आप अदरवाइज तो रिटर्न भरने के लिए लाइबल नहीं है, लेकिन आप 139(1 में आ गए इसलिए अब आपको रिटर्न भरनी पड़ेगी। तो आपको येस या नो यहां पर फिलअप करना है। यदि आपने येस फिलअप किया, अब आप बोलेंगे साहब येस कब करते हैं, जब तीन में से एक शर्त पूरी हो। पहला, have you deposited amount और aggregate of the amount exceeding rupees 1 crore in one और more account during the previous year. यदि आप येस बोलेंगे हाँ, तो आपको वो अमाउंट यहां पर फिलअप करनी है। Have you incurred expenditure on an amount or aggregate of the amount exceeding rupees 2 lakh for travel to a foreign country for yourself or any other person? यदि आपका उत्तर हाँ है तो यहाँ आपको एक्सपेंस की इंफॉर्मेशन देनी है, केवल अमाउंट बताना है। Have you incurred expenditure of amount or aggregate of the amount exceeding rupees 1 lakh on consumption of electricity during the previous year? यदि आपका उत्तर हाँ है तो यहाँ पर आपको अमाउंट देना है। साथ ही यदि आप कभी बाद में डिफेक्टिव रिटर्न या रिवाइज रिटर्न करेंगे तो आपको पिछली रिटर्न की डिटेल यहाँ देनी है। फर्स्ट रिटर्न में ये इंफॉर्मेशन देने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप कोई particular return in response to departmental notice भर रहे हैं तो डिपार्टमेंट कहता है ये हमारा डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए ताकि हम उसके रेफरेंस में आपकी रिटर्न को देख सकें। ठीक है, तो ये कुछ सूचनाएं हैं सर जो ITR-2 में प्रिलिमिनरी आपको देनी है। रेजिडेंशियल स्टेटस पर हमसे क्या इंफॉर्मेशन ITR-2 मांगती है, क्योंकि एक बात ध्यान रखिए, ITR-1 केवल वही असेसी भर सकता है दोस्तों जो रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरली रेजिडेंट है, यानी जो assessee resident but not ordinarily resident है और जो नॉन रेजिडेंट है वो ITR-1 तो भर ही नहीं सकते, तो उनको अपने रेजिडेंशियल स्टेटस संबंधी घोषणा यहाँ पर करनी पड़ेगी। इवन एक रेजिडेंट भी सर ITR-2 file up कर सकता है, क्योंकि हो सकता है उसके पास कैपिटल गेन की इनकम हो, डबल टैक्सेशन रिलीफ हो। तो आपसे सरकार ये बोल रही है कि अच्छा आपका रेजिडेंशियल स्टेटस क्या है, आप रेजिडेंट मानते हैं खुद को, resident but not ordinarily resident मानते हैं या नॉन रेजिडेंट मानते हैं। ये एक टेक्निकल विषय है, मेरा एडवाइस जरूर रहेगा कि आप अपने चार्टर अकाउंटेंट या अपने TAX ADVISOR से राय लें, वो आपको सही रेजिडेंशियल स्टेटस डिटरमाइन करने में हेल्प करेंगे। तो यहाँ क्या पूछा, यदि आप रेजिडेंट कब होंगे, who were in India for 182 days or more during the previous year, or who were in India for 60 days or more during the previous year and have been in India for 365 days or more within 4 preceding year.
और you have been a non resident in India in 9 out of 10 preceding year, you have been in India for 729 days और less during the 7 preceding year, and you are the non resident during the previous year. यदि आप नॉन रेजिडेंट खुद को घोषित कर रहे हैं तो आपको क्या बताना है सर? आपको जुरिस्डिक्शन बताना है, ठीक है, क्या आप किस जुरिस्डिक्शन में रेजिडेंट है। फिर से फॉर एग्जांपल आप बोलते हैं जी मैं साउथ अफ्रीका में हूं, तो आपको जुरिस्डिक्शन ऑफ रेजिडेंस बताना है और वहां का टैक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर बताना है। In case you are a citizen of India और a person of Indian origin, तो आपको total period of stay in India during the previous year यहां बताना है and total period of stay in India during the 4 preceding years भी यहां पर स्पेसिफिकली मेंशन करना है। मैं एक बात बड़ा स्पष्ट कह देता हूं सर कि आप यदि अपनी रेजिडेंशियल स्टेटस की इंफॉर्मेशन सही से एनालाइज नहीं करेंगे, अपने CA को, TAX ADVISOR को नहीं बताएंगे और उसकी कैलकुलेशन नहीं कराएंगे, तो आपकी इनकम के स्कोप पर फर्क आएगा। और कल अगर इस वजह से कोई इनकम टैक्स होने से छूट गई जो बाद में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पकड़ में आई, तो आपके लिए वो समस्या का कारण हो सकता है। इसलिए रेजिडेंशियल स्टेटस का सही डिटर्मिनेशन दोस्तों बहुत जरूरी है। फाइनली अगर आप HUF हैं तो भी आपको resident, resident but not ordinary resident या नॉन रेजिडेंट के बारे में रिस्पेक्टिव घोषणा करनी होगी। और डिटेल्स जो बेसिक डिटेल्स के रूप में मांगी गई हैं, जिसमें डायरेक्टरशिप डिटेल्स भी है। सबसे पहली बात, do you want to claim benefit of section 115 H? आप मेरे को बोल सकते हैं सर ये 115 एच क्या है, तो इसका उत्तर मैं ये दूंगा कि एक व्यक्ति जो नॉन रेजिडेंट से रेजिडेंट हो जाता है उसको इनकम टैक्स एक्ट 1961 में एक चैप्टर 12A है सर, उसका benefit as a non resident उठाने का ऑप्शन चलता रहता है। तो वो व्यक्ति जो नॉन रेजिडेंट से रेजिडेंट होने के बावजूद नॉन रेजिडेंट का बेनिफिट उठाना चाहता है, यदि वो हाँ बोलेगा तो उसे यहाँ पर ऑप्शन क्लेम करना है और अन्यथा उसे ना बोलना है। इसी प्रकार यदि कोई पुर्तगाली सिविल कोड का बेनिफिट उठाता है तो उसको येस या नो फिलअप करना है। अगर आप स्वयं नहीं रिटर्न भर रहे, आपकी ओर से रिप्रेजेंटेटिव असेसी रिटर्न भर रहा है, जैसे किसी व्यक्ति की डेथ हो गई तो कोई व्यक्ति मेंटली साउंड नहीं है परंतु उनके नाम में इनकम आ रही है, तो ऐसी परिस्थितियों में रिप्रेजेंटेटिव का नाम, उसकी कैपेसिटी वो ड्रॉप डाउन से आपको मिलेगी, एड्रेस और उसका पैन नंबर, ठीक है, या आधार नंबर जो भी उपलब्ध हो वो रिप्रेजेंटेटिव असेसी को देना पड़ेगा। यदि आप किसी कंपनी में डायरेक्टर हैं लास्ट प्रीवियस ईयर में, यानी फाइनेंशियल ईयर 19-20 में, हाँ या ना आपको बोलना है। यदि आप हाँ बोलते हैं तो उस कंपनी का नाम, उस कंपनी का type, private limited, public limited, section 8 company, company का पैन, उसके शेयर्स लिस्टेड है अनलिस्टेड हैं, और आपका डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर भी यहां पर फिलअप करना है। लिस्टेड शेयर्स के संदर्भ में सर लास्ट assessment year, यानी असेसमेंट ईयर 19-20 में ही गवर्नमेंट ने ITR FORMS को मॉडिफाई कर दिया था और वही की वही सेम डिटेल्स इस साल भी मेंशन है। Whether you have held unlisted equity share at any time during the previous year, if yes please furnish following information in respect of equity share. यदि आपके पास देखिए लिस्टेड शेयर है तो आपको कुछ नहीं फिलअप करना, अनलिस्टेड है तो आपको हाँ बोलना है, और यदि हाँ बोला तो आपको name of company, type of company, उस कंपनी का पैन, आपके पास ओपनिंग बैलेंस इस साल के बिगिनिंग में यानी वित्त वर्ष 19-20 में ओपनिंग संख्या में शेयर कितने थे और उनकी लागत कितनी थी। ऐसे ही सर शेयर इस साल आपने कितने एक्वायर किए अनलिस्टेड कंपनी में, किस दिन एक्वायर किए, उसकी फेस वैल्यू क्या है, आपको कितनी वैल्यू पर वो शेयर इशू हुआ, परचेज प्राइस, ठीक है, अगर आपने किसी एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से परचेज किया है तो आपकी परचेज प्राइस क्या है, आपने यदि कोई शेयर बेच दिए तो उनकी संख्या क्या है और आपको बेचने से क्या प्रतिफल प्राप्त हुआ। साथ ही क्लोजिंग बैलेंस आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स का कितना है और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन उन शेयर्स की कितनी है, ये सारी सूचना आपको इस ITR 2 form में यदि आप अनलिस्टेड इक्विटी शेयर के होल्डर हैं तो देनी पड़ेगी। अब सैलरी डिटेल्स देख लीजिए सर, वो लगभग वही हैं जो ITR 1 में हम देते हैं, ठीक है। Name of employer, nature of employer, address of the employer, town, state, pin code. Employer का टैन तब मैंडेटरी है सर जब उसने आपका टीडीएस काटा है। आपकी gross salary, value of perquisite, profit in lieu of salary, total gross salary, section 10 में एग्जाम्प्ट अलाउंस घटाएँगे तो नेट सैलरी आएगा। इसमें से standard deduction, entertainment allowance, professional tax घटा के जो कुछ स्टेट्स में लगता है, आपकी नेट सैलरी इनकम सर यहाँ पर ऑफर हो जाएगी। यदि आप एक से अधिक एम्प्लॉयर के पास रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर में काम कर चुके हैं तो ऐसी परिस्थिति में आपको सारे एम्प्लॉयर्स की इंफॉर्मेशन आगे से आगे देते चलना है, यानी आप एम्प्लॉयर 1 की भी सूचना दे सकते हैं, employer 2, 3 and house property में आपको क्या डिटेल्स देनी है सर, लगभग वही जो हमने ITR 1 में देखी थी कि आपके एड्रेस क्या है उस प्रॉपर्टी का, ठीक है, उसका पिन कोड, देन क्या प्रॉपर्टी को ओन्ड है, यानी आपने किसी और के साथ जैसे हस्बैंड वाइफ ने इकट्ठे खरीद रखी है, भाई भाई ने इकट्ठे खरीद रखी है, तो हाँ या ना बोलना है। और यदि आप हाँ बोलते हैं तो आपके ऑनरशिप में कितना परसेंटेज है, ठीक है। ये कई बार मैंने देखा है कि सर लोग प्रॉपर इंफॉर्मेशन देते नहीं भारत सरकार को कि अच्छा सपोज मेरी कोई प्रॉपर्टी है जो मैंने मेरे मदर के साथ ओन कर रखी है, तो मैं उस प्रॉपर्टी के बारे में जानकारी दूँगा कि हाँ साहब ये प्रॉपर्टी में 50% ऑनरशिप मेरी है, 50% मेरी मदर की है। और ऐसी परिस्थिति में यदि मैं हाँ बोलता हूँ तो मुझे name of other co owners, उनका पैन या आधार और उनका परसेंटेज शेयर इन प्रॉपर्टी भी बताना है। प्रॉपर्टी का नेचर क्या है सब, लेट आउट है, सेल्फ ऑक्यूपाइड है या deem to be let out. Deem let out क्या है दोस्तों, जहां खाली प्रॉपर्टी पड़ी है लेकिन उसकी भी एक एनुअल वैल्यू है, उसका भी टैक्सेशन हो सकता है। यदि आपका कोई टेनेंट रहा है उस फाइनेंशियल ईयर में तो टेनेंट 1 2 जो भी हैं उनकी डिटेल, उनके पैन की डिटेल, ठीक है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर प्रोवाइड करानी पड़ेगी। ग्रॉस रेंट आपको कितना मिला, उसमें से कितना रेंट नहीं मिला, ठीक है, वो घटा देंगे।
Tax paid to local authority भी घटाएंगे। ये जो टोटल अमाउंट आएगी इसको बाय डिफॉल्ट हम एक तरीके से एनुअल वैल्यू बोलेंगे। इस एनुअल वैल्यू में से सर 30% स्टैंडर्ड डिडक्शन और इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल घटा करके आपका कोई अमाउंट जो निकल के आएगा वो हाउस प्रॉपर्टी इनकम है। इसमें से अगर आपको कोई अनरियलाइज रेंट पीछे का रिकवर हुआ है तो वो सब्जेक्ट टू 30% डिडक्शन जोड़ेंगे, ये आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बन जाएगी। एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी है तो आपको सारी प्रॉपर्टीज की ऐसी डिटेल्स इंसर्ट करनी पड़ेगी। कैपिटल गेन्स पर दोस्तों बहुत सारी डिटेल्स हैं जो ITR-2 form में मांगी गई हैं, मैं उनमें से कुछ ही को यहाँ पर इंक्लूड कर पाया हूँ। कैपिटल गेन में जैसे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन में बोलता है क्या आपने सेल ऑफ लैंड और बिल्डिंग या बोथ किया था क्या, यदि हाँ तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बताइए, value of property under section 50C बताइए। तो अगर आपका सेक्शन 50C का वैल्यू एग्जैक्ट कंसिडरेशन से जो वास्तव में मिला है उससे 1.05 टाइम से ज़्यादा है तो आपका स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ही फाइनल कंसिडरेशन माना जाएगा। इसमें से आपने कोई cost of acquisition, cost of improvement, expenditure in relation to और इन कनेक्शन विद ट्रांसफर घटाएंगे। जो बैलेंस आपका कैपिटल गेन है, यदि आप उस पर कोई कैपिटल गेन की एग्जम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो आप क्लेम करेंगे। अगर आपने कोई पर्टिकुलर इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है तो सरकार ये कहती है कि हमें ये भी बताइए कि नेम ऑफ बायर क्या है, उसका पैन आधार क्या है, उसने कितना परसेंटेज खरीदा। जैसे मैंने दो व्यक्तियों को सेल करी तो मुझे दोनों का नाम, दोनों का पैन देना है, उन्होंने किसने कितना परसेंटेज में खरीदा, कितना अमाउंट में किसके लिए मानता हूँ, एड्रेस ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, और पिन कोड। ये इंफॉर्मेशन मुझे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के संदर्भ में दे। इसी प्रकार से सर यदि मैंने शेयर्स की सेल करी, इक्विटी शेयर्स की, equity oriented mutual fund units की, तो फिर मुझे full value of consideration, section 48 में cost of acquisition, improvement, transfer के एक्सपेंसेस, बैलेंस अमाउंट मेरा कैपिटल गेन का कितना है। यदि डिविडेंड स्ट्रिपिंग या बोनस स्ट्रिपिंग का कोई मामला है तो सब्जेक्ट टू दैट उतना लॉस मेरा एडजस्ट हो जाएगा। और फाइनली मेरा इक्विटी ओरिएंटेड कैपिटल गेन या म्यूचुअल फंड से कितना कोई गेन हुआ है वो अमाउंट मुझे अपने आईटीआर फॉर्म में इंक्लूड करनी है। ने शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन देखा सर, उसी प्रकार लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में आपका लैंड और बिल्डिंग, ठीक है, या उसका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितना है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू अथॉरिटी के हिसाब से कितना मानते हैं, क्या stamp duty value actual consideration के 1.05 टाइम से ज़्यादा है, यदि हाँ तो आपको स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पर कैपिटल गेन ऑफर करना है। Cost of acquisition, cost of improvement subject to indexation, expenditure in connection with transfer, जो बैलेंस अमाउंट है उस पर क्या आपने 54, 54 B, E C, F, G B में कोई एग्जम्पशन क्लेम करी है, यदि हाँ तो आपको एग्जम्पशन की डिटेल यहाँ पर डालनी है। यदि आपने जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी वो जिससे ली, जिसको बेची है, तो आपको उस व्यक्ति की डिटेल जैसे हम शॉर्ट टर्म में दे रहे थे यहाँ पर टोटलिटी में आपको ये डिटेल्स फिलअप करनी है।
कैपिटल गेन में अगर आपने कोई एग्जम्पशन क्लेम करी है 54, 54 G B, E C, F G में या 115 एफ में, तो आपको ये भी डिटेल देना है कि आपने ओरिजिनल एसेट कब ट्रांसफर करी, नई एसेट की कॉस्ट क्या आई, नई एसेट की परचेज या कंस्ट्रक्शन की डेट क्या है। अगर आपने कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम में पैसा जमा कराया है ऑन और बिफोर due date तो वो कितना है, और फाइनली आपने डिडक्शन कितना क्लेम किया। अलग-अलग डिडक्शन के लिए आपको अलग-अलग relevant columns, relevant rows fill up करनी पड़ेगी। अगर आपने लिस्टेड शेयर्स बेचे हैं या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की यूनिट्स बेची हैं तो सर आपको ये स्पेसिफिकली एक शेड्यूल भरना पड़ेगा जो सेक्शन 112 के रेफरेंस से है। इसमें उन शेयर्स के संदर्भ में सरकार आपसे रिलेवेंट शेयर का जो लिस्टेड है या लिस्टेड म्यूचुअल फंड की यूनिट है उसका I S I N code, उस शेयर का नाम, नंबर ऑफ शेयर या unit, sale price पर शेयर या unit, full value of consideration, cost of acquisition without indexation, finally cost of acquisition क्या आई। यदि long term capital gain was acquired before 1 फरवरी 2018 तो हमारे को फाइनली कंपैरिजन करके लोअर ऑफ 6 और 11 यहाँ मेंशन करना है। एफ एम वी एज ऑन 31 जनवरी 18 वो भी कॉस्ट बन सकती है। ये सारी बातें कहाँ से आ रही हैं सर? सेक्शन 55 से। तो आपको ये व्यवस्था ध्यान रखनी है कि सेक्शन 55 की वजह से अगर कोई स्पेसिफिक कॉस्ट का ट्रीटमेंट है, क्योंकि 31 जनवरी 2018 की वैल्यू भी कॉस्ट मानी जा सकती है, तो वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। Expenditure wholly exclusively in connection with transfer claim करिए। फाइनली टोटल डिडक्शन के बाद आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है वो यहाँ पर आपको बताना है। मेरा फिर सजेशन है सर, यदि आपके पास कैपिटल गेन इस प्रकार के कोई हो तो better that you should, it is advisable you should file your ITR through your consultant. Income from other source में आपको क्या-क्या डिटेल देनी है, जैसे हमने कुछ-कुछ ITR 1 में भी दिया कि आपने डिविडेंड कितना कमाया, इंटरेस्ट सेविंग बैंक अकाउंट से, पोस्ट ऑफिस से, इनकम टैक्स के रिफंड पर या किसी और प्रकार की इनकम पर। इसी प्रकार से सर ये पास थ्रू स्टेटस कुछ विशेष परिस्थिति में लागू होता है, कॉमन लेमैन पे लागू नहीं है, इसलिए मैं उस पर डिस्कशन नहीं कर रहा। यदि आपको किसी मशीनरी प्लांट बिल्डिंग से रेंटल आता है, देखिए बिल्डिंग से rent by default house property में जाता है, लेकिन जहां आपने सब रेंटिंग करी है तो वो रेंट आपका अदर सोर्स की इनकम भी हो सकता है। इसी प्रकार से यदि आपको कोई गिफ्ट मिला है 56 सबसेक्शन 2 क्लॉज 10 में, तो गिफ्ट जो मनी के फॉर्म में मिला, इमूवेबल प्रॉपर्टी के फॉर्म में मिला, ठीक है, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन के रूप में कोई पर्टिकुलर डिफरेंस आपके हाथ में टैक्स हो रहा है, कोई पर्टिकुलर प्रॉपर्टी जैसे शेयर वगैरह फ्री ऑफ कॉस्ट आ रहे हैं या lesser than free of cost, ठीक है, lesser than fair market value आ रहे हैं, तो उनकी वैल्यू सब आपको यहाँ पर रिस्पेक्टिवली टैक्सेशन में ऑफर करनी है। और कोई इनकम है जैसे फैमिली पेंशन वगैरह, ये सब आपको अपनी अदर सोर्स की इनकम में ड्यूली डिस्क्लोज करना पड़ेगा।
Income chargeable at special rate, यदि स्पेशल रेट की कोई इनकम होती है जैसे winning from lottery, crossword puzzle, जिस पे स्ट्रेट अवे 30% टैक्स रेट लगता है। 115 डबल बी ई जनरली हम लोग आगे बढ़ के स्वयं तो कोई बताते नहीं, लेकिन अगर मान लीजिए कभी असेसी कोई रिटर्न भर रहा है और उसमें स्वयं अपनी ऐसी इनकम 115 डबल बी ई की बताना चाह रहा है तो वो इनकम को दिखाने के लिए 68 टू 69 डी के प्रोविजन हैं, वो यहाँ पर आपको मिलेंगे। इसी प्रकार से यदि हमने कोई पीएफ से विड्रॉल किया है जो टैक्सेबल हो रहा है तो उसके संबंध में भी डिटेल्स हमारे को अपने आईटीआर फॉर्म में इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में देनी। चैप्टर सिक्स ए की डिटेल्स है, जैसे हमने आईटीआर 1 में बाइफर्केट करके दी थी उसी प्रकार ITR 2 में भी देना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पूछा है whether you have made any investment deposit payment between first of April 2020 to thirtieth of June 2020, ये बढ़ाकर 31 जुलाई कर दिया जाएगा। For the purpose of claiming any deduction under part B of chapter six A, if yes, ठीक है, fill, then you have to fill schedule D I one. तो जो भी डिडक्शन है सर उनके क्वांटम आपको देते चलना है, लेकिन आप जैसे ही ये कहोगे कि हाँ सर मैंने 1 अप्रैल से 31 जुलाई के बीच में भी इन्वेस्टमेंट किए हैं, तो आपको येस बोलना पड़ेगा और आगे जाकर के शेड्यूल डी आई फिलअप करना है। एटीजी के डोनेशन दोस्तों चार प्रकार के होते हैं। चार प्रकार के इन द सेंस ऐसा जिसमें विदाउट लिमिट 100% डिडक्शन मिलता है, दूसरा जिसमें विदाउट लिमिट 50% डोनेशन का डिडक्शन मिलता है, और दूसरे दो वो हैं जिसमें 100% या 50% का डिडक्शन मिलता है सब्जेक्ट टू 10% ऑफ जीटीआई। आपके लिए बहुत जरूरी है सर कि जब आप रिटर्न भरें तो आप ये समझें कि आपने जो डोनेशन दिया है वो किस कैटेगरी में आ रहा है। 100% without qualifying limit, 50% without qualifying limit, 100% subject to qualifying limit, ऐसे ही साहब 50% सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट। ये डिस्टिंग्विशमेंट किए बिना आप रिटर्न भरेंगे, कल को रिटर्न के बाद में असेसमेंट खुला और उसमें आपका डोनेशन किसी दूसरे कैटेगरी का निकला तो आपको नेगेटिव परिस्थिति होने पर नुकसान होगा। ऐसे ही यहाँ पर आपको संस्था का नाम, पैन ऑफ द डोनी, ठीक है, अमाउंट ऑफ डोनेशन, कैश में कितना दिया, अदर मोड पे कितना दिया, टोटल कितना दिया, एलिजिबल अमाउंट ऑफ डोनेशन कितना बनता है, ये इंफॉर्मेशन आपको एटीजी में फिलअप करनी पड़ेगी। क्लबिंग के केस में देखिए सर, क्लबिंग में हमारे को स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन ये देनी है कि यदि मेरे हाथ में मेरी स्पाउस की या माइनर चाइल्ड की, हो सकता है एचयूएफ की भी इनकम क्लब हो रही हो, तो उस व्यक्ति का नाम, उसका पैन अथवा आधार नंबर, मेरा रिलेशनशिप उससे क्या है, ठीक है, अमाउंट और हेड ऑफ इनकम जिसमें मैंने वो इनकम शामिल ऑलरेडी कर ली है, वो डिटेल्स यहाँ पर देनी पड़ेगी। एग्जाम्प्ट इनकम के बारे में सर स्पेसिफिक बातें पूछी गई हैं इस ITR 2 में कि अगर आपकी exempt income interest income format में है, डिविडेंड इनकम के फॉर्मेट में है, एग्रीकल्चर रिसीट्स है तो एग्रीकल्चर में आपके एग्रीकल्चर के खर्चे कितने हैं, कोई पिछले सालों का एग्रीकल्चर का लॉस है तो वो माइनस हो जाएगा, नेट एग्रीकल्चर इनकम कितनी आप मानते हैं। साथ ही In case net agriculture income for the year exceed 5 lakh, यदि आप 5 लाख से ऊपर की एग्रीकल्चर इनकम बता रहे हैं तो आपको name of the district along with pin code in which agriculture is located, measurement of agriculture land in acres, whether agriculture land is owned or held by an assessee, whether agriculture land is irrigated or rainfed, ये इंफॉर्मेशन भी स्पष्ट रूप से देनी पड़ेगी। पिछली रिटर्न में भी मांगी थी सर यही सूचना, इस बार भी मांग रहे हैं। अगर कोई और एग्जाम्प्ट इनकम है तो वो आप बताइए। फिर income chargeable to tax as per DTAA, double taxation avoidance agreement के हिसाब से अगर कोई इनकम टैक्सेबल होती है तो उस इनकम का amount, nature of income, country, DTA, head of income and whether tax TRC, tax residential status has been obtained और नॉट, ठीक है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको अपने ITR 2 form के अंदर यहाँ पे देनी है। जैसा कि मैंने पहले कहा था कि अगर आपके पास में कोई फॉरेन इनकम है तो आपको बताना है कि हाँ साहब कौन सी कंट्री से मुझे आई, मेरा वहाँ का टिन नंबर क्या है, सैलरी कितनी वहाँ से आई, हाउस प्रॉपर्टी कितनी, कैपिटल गेन कितना, अदर सोर्स कितना, ठीक है। तो यहाँ पर उस क्वांटिफिकेशन हो जाएगा, उस कंट्री में मैंने कितना टैक्स दिया, ठीक है, इंडियन प्रोविजन के हिसाब से मुझे उस इनकम पर कितना टैक्स देना है, मैं कितनी रिलीफ क्लेम करना चाह रहा हूँ और जो रिलेवेंट आर्टिकल है उसका कौन सा आर्टिकल है जिसकी वजह से मैं रिलीफ क्लेम कर रहा हूँ, ये सारी सूचना मुझे फॉरेन इनकम के संदर्भ में ITR 2 में देनी है। फॉरेन टैक्स क्रेडिट हम क्लेम करते हैं क्योंकि डबल टैक्सेशन में सेक्शन 90, 91, 90, 90, 91 हमें रिलीफ क्लेम करना अलाउ करता है। तो कौन सी कंट्री का वो पर्टिकुलर रिलीफ है जो हम यहाँ क्लेम करना चाहते हैं, वहाँ मेरा टिन नंबर क्या है, total tax paid outside, outside India कितनी है और total tax relief in India हम कितनी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, फाइनली हमारे को सेक्शन 90, 90, 91 में कितनी रिलीफ क्लेम कर रहे हैं। ये सारी टेक्निकल बातें हैं सर, लेकिन एज अ लेमैन आपको पता हो और फिर आपका कंसल्टेंट जब आपको ये बातें और स्पष्ट रूप से बताएगा तो आप अपनी आईटीआर को और अच्छे से जान पाएंगे। फॉरेन एसेट्स के संदर्भ में दोस्तों बहुत सारी डिटेल मांगी गई है, like detail of foreign asset and income from any source outside India, जिसमें detail of foreign depository account, जैसे फॉरेन में कोई आपने डीमैट अकाउंट ले रखा है उसकी डिटेल्स, ये सारी डिटेल आपको वहां पर फिलअप करके देनी है। ऐसे अगर फॉरेन कस्टोडियल अकाउंट्स है तो उसकी detail, foreign equity and debt instrument held, ऐसे ही और कई सूचनाएं हैं जो आप पर एज द केस में भी जैसा एप्लीकेबल हो वो सूचना देने के लिए आप लाइबल हैं। अगर आप मुझे ये कहेंगे कि सर मैं नहीं देता इन्फॉर्मेशन तो क्या होगा, तो मेरा बड़ा सरल सा उत्तर है सर, अगर आप इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे तो ऐसी परिस्थिति में कल वो सूचनाएं जब डिपार्टमेंट की नज़र में आएंगी तो आपका इनकम एस्केप्ड असेसमेंट सेक्शन 147 में खोल सकता है, ऐसा पूरा संभावित है।
Statement of asset and liability केवल उसी केस में भरना है सर आपको जहां पर आपकी टोटल इनकम 50 लाख से ज्यादा है। इसमें आपको इमूवेबल प्रॉपर्टी की सूचना है, मूवेबल प्रॉपर्टी की सूचना, jewellery, bullion, archaeological collection, vehicle, yacht, boat, aircraft, financial asset in form of bank balance, share security, insurance policy, loan and advances, cash in hand देना जरूरी है, ठीक है। और इसके साथ साथ अगर आपकी कोई लाइबिलिटीज हैं तो यानी लोन ले रखे हैं तो वो लोन की वैल्यू आप घटा लीजिए और ये जो नेट वैल्यू होगी वो आपको फाइनली अपनी आईटीआर में दिखानी है। चैप्टर सिक्स ए के इन्वेस्टमेंट या डिडक्शन जो भी हम क्लेम करते हैं सर, मैंने पहले भी बोला था उसका बाइफर्केशन है। 19-20 में आपने कितना इन्वेस्ट कर लिया और 1 अप्रैल 20 से 30 जून 2020 जिसे बढ़ा के 31 जुलाई 20 कर दिया गया है, आपको बाइफर्केटेड अमाउंट रिस्पेक्टिव डिडक्शंस की मेंशन करनी है। Bifurcation of capital gain exemptions फिर आपके सामने लेकर के आ रहा हूं सर कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में आपने सेक्शन 54 बी एफ जी इस प्रकार की जो एग्जम्पशन क्लेम करी हैं उनमें से आपने कौन सा री इन्वेस्टमेंट जो है रिलेवेंट फाइनेंशियल ईयर कर दिया और कौन सा इन्वेस्टमेंट आप 1 अप्रैल 20 से 30 जून 2020 जिसको अब बढ़ाकर 30 सितंबर 20 कर दिया गया है वहां तक अगर आप करेंगे और उनकी एग्जम्पशन क्लेम करेंगे तो वो एग्जम्पशन की डिटेल यहाँ पर आपको स्पेसिफिकली जैसे चैप्टर 6 से यानी 80C की डिटेल दी थी, ऐसी डिटेल कैपिटल गेन के री इन्वेस्टमेंट पर भी आपको देनी पड़ेगी। सर जब आपने सारी डिटेल्स दे दी तो आपकी टोटल इनकम कंप्यूट कराए गए form salary, house property, capital gain, short term, long term, फिर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, ऐसे ही total of head wise income, losses for set off, balance after set off, brought forward losses for set off, उनके रिस्पेक्टिव शेड्यूल है अलग से जिनकी मैंने चर्चा नहीं करी, जीटीआई, ऐसे ही आपकी स्पेशल रेट की इनकम 111, 112, 112 की कितनी वो घटाइए, फिर चैप्टर 6 से घटाएंगे, फाइनली आपकी टोटल इनकम आएगी, ठीक है। इस टोटल इनकम में बोलता है income which is included in 12 and chargeable to tax at special rate, ठीक है, ऐसी कोई इनकम जो स्पेशल रेट की टैक्सेबल है। इसमें एग्रीकल्चर इनकम आपकी कितनी है वो जोड़ करके फाइनली एग्रीकल्चर इनकम के केस में एक रिलीफ क्लेम करने का तरीका है, वो हमें यहाँ पर प्रस्तुत करना होगा डिटेल्स के साथ में। यहाँ पर आपने फाइनली अपनी कंप्यूटेशन ऑफ टैक्स लायबिलिटी करनी है, tax payable on deemed income, surcharge, health and education cess, total tax payable, normal rate पे कितना टैक्स, स्पेशल रेट पे कितना tax, rebate of agriculture income कितनी मिल रही है, 87 ए की रिलीफ आप कितनी ले रहे हैं, फाइनली आपको कोई सरचार्ज देना है या नहीं देना, एंड अकॉर्डिंगली आपकी टैक्स लायबिलिटी कंप्यूट की जाएगी। ये आपकी टैक्स लायबिलिटी का कंप्यूटेशन दोस्तों चला जा रहा है आगे, ठीक है। इसमें health and education cess, gross tax liability, gross tax payable, कोई टैक्स क्रेडिट आपने 115 जेडी में क्लेम करी, 90, 90, 91 की रिलीफ आपने क्लेम करी, नेट टैक्स लायबिलिटी कितनी आई, इंटरेस्ट यदि 234 एबीसी का कोई है, ये सब करते हुए असेसी की फाइनली एग्रीगेट टैक्स लायबिलिटी निकाल ली जाएगी।
एग्रीगेट टैक्स लायबिलिटी जो हमने डिसाइड करी उसमें से tax paid, advance tax, TDS, TCS, self assessment, ये सब छब्बीस एस से आपको मिलेगा। जहां आपने एडवांस टैक्स जमा कराया तो चालान की कॉपी आपके हाथ में होगी। फिर आप यदि रिफंड क्लेम कर रहे हैं और आपका इंडियन बैंक है तो उसका बीएसआर कोड, उसका बैंक अकाउंट, बैंक का नेम, आधार कार्ड एक्सेट्रा, ये सारी डिटेल्स आपको सरकार को प्रोवाइड करानी है। यदि आप नॉन रेजिडेंट हैं और आप रिफंड का क्लेम करना चाहते हैं, ठीक है, और आपके पास इंडिया में बैंक अकाउंट नहीं है, तो आपके पास ऑप्शन है कि आप अपने फॉरेन बैंक की डिटेल भारत सरकार को दे दीजिए, भारत सरकार उस अकाउंट में भी आपको रिस्पेक्टिव रिफंड दिला देगी। ये एक अच्छा प्रयास है। यहाँ पर आपने कोई advance tax, TDS, self assessment tax के पेमेंट किए हैं तो वो आपको मेंशन करने हैं, ठीक है। ये टीडीएस के संदर्भ में TAN number, name of the employer, income chargeable under the head salary, total tax deducted at source. इसी प्रकार से अगर कोई और टीडीएस की डिटेल्स है तो वो सारी आपको यहाँ पर रिस्पेक्टिव प्लेसेस पे फिलअप करनी है। हालांकि आजकल जब हम एक्सएमएल यूटिलिटी रिटर्न भरते हैं तो 26 एस उसमें अपने आप पुल करने का ऑप्शन देता है, तो आपका काम आसान हो जाता है। परंतु आप अपनी उन टीडीएस डिटेल को यहाँ फिलअप होने के बाद एक बार छब्बीस एस से जरूर मिलाएं। जैसे आपने टीडीएस की डिटेल दी सर, वैसे यहाँ पर आपको टीसीएस की डिटेल भी फिलअप करनी है और लास्ट में आपको वेरिफिकेशन करना है। से I Anoop Bhatia son of Shri so and so, ठीक है, solemnly declare so and so in the capacity of individual I am verifying my return. यहाँ डेट साइन आपको तभी करना है जब आप फिजिकल रिटर्न भर रहे हैं, लेकिन जब आप ई रिटर्न भर रहे हैं तो आपकी आधार ओटीपी से ई रिटर्न वेरीफाई हो जाएगी। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि ये पर्टिकुलर डिस्कशन जो ITR-2 पर मैंने किया वो काफ़ी व्यापक था, काफ़ी टाइम टेकिंग था, लेकिन क्योंकि ITR-2 में बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो असेसीज एट लार्ज के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मुझे जहां जहां पर उपयुक्त लगा मैंने रुक करके टाइम लेकर के आपके साथ वो पॉइंट डिस्कस किए। फिर भी आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे लिख सकते हैं। I will try my level best to sort them out. Thank you, thank you for the day. जय हिंद।